नमस्कार दोस्तों, crime tak में आप सबका स्वागत है। मैं हूं सुप्रतिम बनर्जी। आज की कहानी राजधानी दिल्ली से है और घटना पिछले महीने की है। तारीख है 9 सितंबर 2023। दिल्ली का जो बाहरी इलाका है, जिसे आउटर दिल्ली के नाम से जाना जाता है, वहाँ एक एरिया है जिसका नाम है नरेला। तो इसी नरेला इलाके से दिल्ली पुलिस को, पुलिस कंट्रोल रूम को रेदर एक कॉल आती है। कॉल करने वाला आदमी ये बताता है कि यहाँ एक कार के पास एक आदमी जो है लहूलुहान पड़ा हुआ है और उस पर कोई हमला हुआ है, कोई अनहोनी हुई है, आप प्लीज़ ज़रूर यहाँ चले आइए, जल्दी चले आइए। तो जब ये कॉल पुलिस को मिलती है तो दिल्ली पुलिस फ़ौरन उस जगह के लिए रवाना होती है। एग्जैक्ट लोकेशन की अगर मैं बात करूँ तो नरेला में एक सिंघोला गांव है। इस सिंघोला गांव के पास एक सीएनजी पंप है और उसी सीएनजी पंप के ठीक बाहर की यह घटना बताई जाती है। पुलिस की टीम फौरन मौका वारदात पर पहुंचती है और मौके पर पहुंचकर देखती है कि वहां एक नहीं बल्कि दो लोग जख्मी हैं और लहूलुहान हालत में पड़े हुए हैं, मतलब रक्त रंजित हैं। एक आदमी की हालत बहुत बुरी है। बेसिकली ये जो एक आदमी है जिसकी हालत ज़्यादा बुरी है वो एक कार के अंदर पड़ा हुआ है, कार की ड्राइविंग सीट पर, और जो दूसरा आदमी है वो कार से बाहर पड़ा हुआ है। तो जब पुलिस वहां पहुंचती है तो जाहिर है जब दोनों जख्मी लोग हैं तो दोनों को उठाकर वो हॉस्पिटल लेकर जाती है। लेकिन अनफॉर्चुनेटली कार की ड्राइविंग सीट पर बैठे हुए आदमी की मौत हो जाती है, जबकि जो दूसरा आदमी है हमले का शिकार हुआ जख्मी आदमी, उसका इलाज चलता रहता है और कुछ दिनों में धीरे-धीरे वो ठीक हो जाता है। अब जिस तरह से जिन हालात में ये दोनों लोग जख्मी मिले थे, जिनमें एक की मौत हो गई, तो जाहिर है ये मामला जो है हमले का है, कत्ल का है। तो पुलिस इस सिलसिले में मर्डर का एक केस रजिस्टर करती है और इस मामले की तफ्तीश शुरू करती है। तारीख एक बार मैं आप लोगों को फिर से बता देना चाहता हूं, 9 सितंबर 2023 की यह घटना है, रात की। अब जब पुलिस मर्डर का इन्वेस्टिगेशन इस मामले में लॉन्च करती है, उसकी शुरुआत करती है, तो तफ्तीश की शुरुआत उसी आदमी से होती है जो आदमी इस मामले का सेकंड विक्टिम है, क्योंकि फर्स्ट विक्टिम की तो मौत हो गई, सेकंड विक्टिम जो इस हमले में बच गया, जिसका इलाज चल रहा था, उससे पुलिस पूछताछ करने का फैसला करती है। और ये पुलिस ये समझना चाहती है कि भाई मामला है क्या, तुम दोनों जख्मी कैसे हुए। तो पुलिस सबसे पहले उस आदमी की पहचान करती है। इस आदमी का नाम है खुशवीर सिंह। खुशवीर सिंह की उम्र है 43 इयर्स, 43 साल, और वो रहने वाला है शकूरपुर बस्ती का, दिल्ली का। वो एक शेयर ट्रेडिंग कंपनी में काम करता है और उसके साथ जो आदमी था जिसकी हत्या हो गई, उस आदमी का नाम था चरणजीत सिंह, और वो खुशवीर के मुकाबले उम्र में काफ़ी छोटा था, उसकी उम्र सिर्फ 28 साल की थी और वो भी उसी ट्रेडिंग कंपनी में काम करता है। यानी दोनों, अगर मैं रिश्ते की बात करूं तो रिश्ते में एक कलीग लगते हैं।
बेसिकली कोई रिश्ता नहीं है, ब्लड का रिलेशन कुछ नहीं है, लेकिन दोनों कलीग हैं और अच्छे दोस्त भी हैं। अब खुशवीर से पुलिस पूछती है कि मामला क्या है, तो वो ये बताता है कि उसे दिल की बीमारी है, हार्ट प्रॉब्लम है और वो इसीलिए अक्सर अपना इलाज कराने चंडीगढ़ पीजीआई जाया करता है। इस बार जो है वो अपने कलीग चरणजीत के साथ मिलकर पीजीआई चंडीगढ़ जा रहा था और इसके लिए उन्होंने अपने बॉस से उनकी कार बोरो की थी, आई ट्वेंटी कार, और उस कार में सवार होकर वो दोनों निकले थे। चरणजीत जो है वो दिल्ली के ही रोहिणी इलाके का रहने वाला था। तो दोनों निकले और नरेला के सीएनजी पंप के पास उन्होंने पहले अपनी गाड़ी में गैस भरवाई और गैस भरवाने के बाद फिर वो आगे का सफ़र तय करने वाले थे, लेकिन जैसे ही पंप से बाहर निकले, खुशवीर का ये कहना है कि उसे नोजिया फील होने लगा, यानी उसे वोमिटिंग महसूस होने लगी। इस पर उसने चरणजीत जो कि ड्राइविंग सीट पर था उससे कहा कि प्लीज़ थोड़ा कार बगल में लगाओ, मेरी तबीयत ख़राब हो रही है। तो चरणजीत ने गाड़ी रोकी, ऐसे भी वो दिल के मरीज़ को लेकर जा रहा था तो इतना कंपैशन तो करना ही था। गाड़ी रोकी और अभी खुशवीर जो है वो अपने आप को थोड़ा नॉर्मलाइज करता, वोमिट करता या जो भी है कुछ पानी पीता, तब तक खुशवीर का ये कहना है कि उसके कार को दो तीन लुटेरों ने अचानक घेर लिया और घेरने के बाद उनके कार में जो भी बिलोंगिंग्स थे, वैल्यूएबल चीज़ें थी, चाहे वो कपड़ों का बैग हो या मोबाइल फ़ोन हो, पर्स हो, लैपटॉप हो, ये सारी चीज़ें वो लुटेरे जो है लूटने की कोशिश करने लगे। कुछ उनके पास कैश भी था, ये भी लूटने की कोशिश करने लगे। तो जब कोशिश करने लगे तो खुशवीर का कहना है कि उसने भी अपनी तरफ से उनको रोकने की कोशिश की, रिटेलिएट किया, तो उसके साथ उन लोगों ने मारपीट की, उसे चाकू भी मारा। और चरणजीत चूंकि उन लुटेरों से बिल्कुल भिड़ गया था, उम्र भी उसकी कम है, तो लुटेरों से जब भिड़ गया तो लुटेरों ने उस पर ज़्यादा हमले किए। लेकिन इस हमले में चरणजीत को कितनी चोट लगी, किस तरह से वो घायल हुआ, इसके बारे में उसे जानकारी नहीं है, क्योंकि उसे जब चोट मारी गई या उसे उस पर जब हमला हुआ, थोड़ी ही देर बाद वो खुद बेहोश होकर कार से बाहर नीचे ज़मीन पर गिर गया था। तो पुलिस को उसकी ये सारी बातें सही लग रही थी, क्योंकि सीन ऑफ क्राइम जो पुलिस ने देखा था, जो ऑब्जर्व किया था, उससे खुशवीर की ये सारी बातें कॉपी बुक तरीके से मिलती थी। तो जाहिर है खुशवीर सच बोल रहा था। अब पुलिस को इस मामले में उन अनजान लुटेरों की तलाश करनी थी जिन्होंने खुशवीर पर और चरणजीत पर हमला किया था, लूटपाट की थी और लूटपाट करके फरार हो गए थे। पुलिस की तफ्तीश जब आगे बढ़ी तो उन लुटेरों की तलाश के लिए पुलिस ने आसपास के सीसीटीवी कैमरों की फुटेज खंगालने की शुरुआत की।
जिस जगह पर यह घटना हुई थी उसके आसपास तकरीबन 120 सीसीटीवी कैमरों की फुटेज दिल्ली पुलिस ने खंगाली। एक डेडिकेटेड टीम लगाई गई इस मामले में और जब सीसीटीवी फुटेज का पुलिस ने बहुत बारीकी से मुआयना किया तो पुलिस को कुछ एक लोग ऐसे भी मिले जो उस मौका वारदात के आसपास मौजूद थे और इन्हीं में से एक आई विटनेस या एक चश्मदीद पुलिस को ऐसा मिला जिसने इस घटना के बारे में पुलिस को एक बहुत ही इंपॉर्टेंट और वाइटल जानकारी दी। उस आदमी का यह कहना था कि आप जिस प्लेस ऑफ ऑकरेंस की बात बता रहे हैं वहाँ पर मैंने एक आदमी को नीचे ज़मीन पर पड़ा हुआ देखा ज़रूर था, कार भी देखी थी, दूसरे आदमी को भी लहूलुहान देखा था, लेकिन सच्चाई ये है कि वहाँ कोई रॉबरी या कोई लूटपाट जैसी घटना तो नहीं हुई क्योंकि मैं पास ही था। अब सवाल यह है कि अगर रॉबरी या लूटपाट जैसी घटना नहीं हुई तो फिर ये सब कुछ हुआ कैसे? इतना साइलेंटली, इतने खामोशी से इतनी बड़ी घटना कैसे हुई जिसमें दो लोग जख्मी हो गए, एक आदमी की मौत हो गई? ये अपने आप में एक अजीब सी बात थी। लेकिन जो चश्मदीद था वो रॉबरी की बात से और लूटपाट की बात से इनकार कर रहा था और इसलिए भी इनकार कर रहा था क्योंकि उसका ये कहना था कि उस जगह पर अगर डकैती हुई होती, कार में लूटपाट हुई होती तो कुछ शोर मचता, कुछ हल्ला होता, कुछ बवाल होता, वहाँ ऐसा कुछ भी नहीं हुआ। तो ये भी अपने आप में एक बड़ी शॉकिंग, एक बड़ी अजीब सी बात थी। अब पुलिस ने उस क्लेम को वेरीफाई करने के लिए आसपास के कुछ और लोगों से जो उसी लोकेलिटी में या उसी विसिनिटी में जिसे कहते हैं मौजूद थे, उनसे पूछताछ की। उन लोगों ने भी किसी रॉबरी या मर्डर जैसी चीज़ को देखने की बात से इनकार किया, यानी उनका ध्यान भी रात के अंधेरे में किसी शोर शराबे या लूटपाट की तरफ नहीं गया था। तो अब पुलिस को यह लगने लगा कि शायद ये जो चश्मदीद बता रहा है उस बात में सच्चाई है, उस बात में दम है। तो अगर चश्मदीद की बात सही है जिसमें वो कह रहा है कि कोई रॉबरी या लूटपाट या शोर शराबा मैंने वहाँ देखा सुना नहीं था, तो इसका मतलब जो इस मामले का विक्टिम नंबर टू है, जो इस मामले में कंप्लेनेंट भी है, क्योंकि उसी की शिकायत पर पुलिस ने एफआईआर भी दर्ज की थी, वो झूठ बोल रहा है। तो अब पुलिस जो है उस आदमी से यानी खुशवीर से दोबारा पूछताछ करने का फैसला करती है। और इस बार जब पुलिस खुशवीर से पूछताछ करती है तो पुलिस के पास चूंकि एक क्लू होता है और वो क्लू है कि वहाँ कोई डकैती, रॉबरी जैसी चीज़ हुई नहीं थी, तो खुशवीर जो है वो पुलिस के इस प्रेशर से या पुलिस के इस तरह-तरह के सवालों से उलझ जाता है और फाइनली वो ये मान लेता है कि हाँ, वहाँ पर कोई रॉबरी या कोई डकैती जैसी वारदात नहीं हुई थी। अब पुलिस भी हैरान रह जाती है कि भाई यही आदमी बता रहा था कि डकैती हुई है, मर्डर हुआ है, अब ये कह रहा है डकैती नहीं हुई, तो आखिर ऐसा क्या हुआ कि डकैती नहीं हुई, लूटपाट नहीं हुई, लेकिन इनकी चीज़ें, सामान सारे वहाँ से गायब हो गए, इनका कलीग चरणजीत जो है वो मारा गया, ये जख्मी हो गया, ये क्या मामला है? खुशवीर से जब और सख्ती से पूछताछ हुई तो उसने फिर इस मामले की सारी कहानी पुलिस को बताई। बेसिकली खुशवीर इस मामले में विक्टिम नहीं बल्कि वन ऑफ द कॉन्स्पिरेटर यानी एक साजिश रचने वाला आदमी था, और वो अकेला नहीं बल्कि इस घटना के पीछे कई लोग थे। अब पूरी कहानी खुशवीर ने जो पुलिस को बताई है उसके मुताबिक मैं आपको बताता हूं। खुशवीर और चरणजीत, जैसा कि आप जानते हैं, ये दोनों एक शेयर ट्रेडिंग कंपनी में, स्टॉक मार्केट में काम करने वाली एक कंपनी में काम करते थे, जो कंपनी द्वारका इलाके में मौजूद है, द्वारका इलाके से ऑपरेट करती है। दिल्ली में भी एक द्वारका है, वो गुजरात वाले द्वारका की बात नहीं कर रहा हूँ। और इस कंपनी का नाम है मेसर्स रिलायबल एयरकॉन लिमिटेड। तो ये जो रिलायबल एयरकॉन है, इसी कंपनी में कलीग थे चरणजीत सिंह और खुशवीर सिंह, दोनों साथ-साथ काम किया करते थे। अब इस कंपनी का मालिक है हरेंद्र चौधरी, जो ऑब्वियसली ओनर है, तो वो कॉमनली चरणजीत को भी जानता था, खुशवीर को भी जानता था, क्योंकि दोनों उसके एम्प्लॉई हैं। चरणजीत ये जो 28 साल का लड़का था जिसकी हत्या हुई, वो सिर्फ वहां के एम्प्लॉय नहीं बल्कि अपने मालिक की आंखों का तारा था, क्योंकि वो बहुत टैलेंटेड था और शेयर मार्केट पर उसकी बड़ी पैनी नज़र होती थी। टेक्निकल और फंडामेंटल एनालिसिस का वो बादशाह था और बहुत अच्छी तरह से शेयर्स को प्रेडिक्ट कर सकता था कि कौन सा शेयर कब ऊपर जाएगा, कब नीचे जाएगा। इतना ही नहीं, उसने अपने टैलेंट के बूते एक डिवाइस या यूं कहें कि एक सॉफ्टवेयर डेवलप किया था, जिस सॉफ्टवेयर से ऑटोमेटिकली ट्रेडिंग हो सकती थी। शेयर मार्केट में काम करने वाले लोग अच्छी तरह से इस तरह के सॉफ्टवेयर के बारे में जानते हैं, जिसे अल्गो के नाम से जाना जाता है। मतलब एक अल्गो ट्रेडिंग का उसने सॉफ्टवेयर डेवलप किया था चरणजीत ने, जिसकी हत्या हुई। अब चरणजीत ने अल्गो का सॉफ्टवेयर डेवलप करने के बाद उसी सॉफ्टवेयर की बदौलत, उसी सॉफ्टवेयर की मदद से अपने मालिक हरेंद्र चौधरी को, जिसकी कंपनी में वो काम करता था, उसको करोड़ों रुपए का मुनाफा करवाया। और इस बात से हरेंद्र चौधरी इतना खुश हुआ कि उसने चरणजीत की सैलरी अच्छी खासी इंक्रीज कर दी, बढ़ा दी और उसे बहुत इज्जत व एहतराम से अपनी कंपनी में रखा। साथ ही उसके नाम पर एक महिंद्रा एक्सयूवी गाड़ी भी खरीद कर मालिक हरेंद्र चौधरी ने चरणजीत को, जिसने वो सॉफ्टवेयर डेवलप किया था, उसको दी। तो कुल मिलाकर चरणजीत की तो बल्ले बल्ले थी, लेकिन जैसे जैसे वक्त गुजरता रहा चरणजीत के अपने भी अरमान थे। वो खुद भी शेयर ट्रेडिंग करता रहा कंपनी से अलग, और न सिर्फ करता रहा, उसने अपने भी कुछ क्लाइंट्स बना लिए थे, जिन क्लाइंट्स को वो शेयर मार्केट में इन्वेस्ट करने को लेकर टिप्स दिया करता था। और वो क्लाइंट काफ़ी कामयाब होते थे, क्योंकि चरणजीत बड़ा एक्सपर्ट था, जैसा कि मैंने आपको बताया। तो एक तरह से देखा जाए तो यहाँ मामला मून लाइटिंग का था। मून लाइटिंग मतलब किसी एक कंपनी में काम करते हुए किसी दूसरे आदमी के प्रति या उसी ट्रेड में काम करने वाले किसी दूसरे कंपनी या आदमी के प्रति अपनी प्रतिबद्धता दिखाना या उसके लिए भी लॉयल्टी शो करना, इसके लिए एक टर्म होता है मून लाइटिंग। बहुत सारे लोग जानते हैं और जो लोग नहीं जानते होंगे उनके लिए मैं बता रहा हूँ। तो खैर, मून लाइटिंग वो चरणजीत कर रहा था, जिससे उसके कंपनी का मालिक हरेंद्र चौधरी चरणजीत से नाराज रहने लगा था। इसी बीच हरेंद्र चौधरी की नज़र उस सॉफ्टवेयर पर और एल्गो सॉफ्टवेयर पर भी थी, जिसके ज़रिए चरणजीत ने हरेंद्र को कभी करोड़ों रुपए का मुनाफा भी करवाया था। हरेंद्र ये चाहता था कि वो सॉफ्टवेयर उसे मिल जाए और चरणजीत अपना डेवलप किया हुआ वो एल्गो जो है अपने मालिक हरेंद्र चौधरी को देने के लिए तैयार नहीं था। तो ये दो मेन रीज़न थे कि हरेंद्र चौधरी जो उस कंपनी का ओनर है वो अपने एम्प्लॉई चरणजीत से नाराज़ था। एक तो सॉफ्टवेयर शेयर न करना और दूसरा उसके एम्प्लॉय चरणजीत का पैरेलली कहीं और भी काम करना और भी लोगों को सर्विसेज देना। ये दो ऐसी चीज़ें थी जिसकी वजह से मालिक अपने नौकर को नापसंद कर रहा था, यानी अपने एम्प्लॉय को नापसंद करने लगा था चरणजीत को। अब चरणजीत से वो सॉफ्टवेयर हथियाना भी चाहता था और इस हथियाने के लिए उस मालिक ने, हरेंद्र चौधरी ने यह तय किया कि वो चरणजीत से लूटपाट करके उसका मोबाइल छीनवा लेगा, छीन लेगा और उसका मोबाइल और लैपटॉप जैसी चीज़ अगर वो छीनने में कामयाब हो गए तो फिर वो उस सॉफ्टवेयर को हथिया सकता है। लेकिन चरणजीत इतनी आसानी से तो देने वाला था नहीं, तो फिर इसके लिए उन्होंने बड़ी गहरी साजिश रची। हरेंद्र चौधरी ने क्या किया कि अपने ही एक और एम्प्लॉय जिसका नाम खुशवीर है, उसको इसकी पूरी प्लानिंग बताई और खुशवीर को राज़ी किया कि वो चरणजीत को अपने साथ चंडीगढ़ लेकर जाए और रास्ते में वो लूटपाट की घटना करवाएगा और जिसके बाद लूटपाट के दौरान उसके मोबाइल को वो स्नैच कर लेंगे लुटेरे, और लुटेरे बेसिकली कोई अनजान आदमी नहीं होंगे, उसी के अपने लोग होंगे, और बाकी चरणजीत की तो हत्या कर दी जाएगी तो कोई इसके बारे में बताने के लिए भी नहीं रहेगा। तो इसी प्लानिंग के तहत हरेंद्र चौधरी के इशारे पर खुशवीर, जिसको दिल में तकलीफ थी, उसने कहा कि दिल की बीमारी के इलाज के लिए मुझे चंडीगढ़ जाना है, प्लीज़ मुझे अकंपनी करो, साथ चलो। चरणजीत उसके साथ जाने के लिए तैयार हो गया। चरणजीत और खुशवीर निकले और अभी थोड़ी दूर वो गए ही थे नरेला के पास, तब तक वॉमिटिंग का बहाना बनाकर खुशवीर ने गाड़ी रुकवाई और इतनी ही देर में लुटेरों के शक्ल में हरेंद्र चौधरी के भेजे हुए दो लोग वहां पर पहुंचे, जिन लोगों ने सबसे पहले चरणजीत पर हमला किया और हमला करके उसकी हत्या कर दी।
रॉबरी वॉबरी की सारी बातें झूठी थी और चूंकि खुशवीर उसके साथ था और अगर वो जख्मी नहीं होता, उस पर हमला नहीं होता तो बात बिगड़ सकती थी, तो उन्होंने खुशवीर पर भी कुछ एक हमले किए, लेकिन वो चोट घातक नहीं मारी ताकि खुशवीर की ज़िंदगी को कोई खतरा ना हो। और वो बेहोश होने का नाटक करके खुशवीर कार के बाहर नीचे ज़मीन पर गिर गया और चरणजीत की हत्या करके जो भी उसका मोबाइल फ़ोन और दूसरी चीज़ें कार पे थी वो सारी चीज़ें वो लोग लेकर फरार हो गए। वो बेसिकली लुटेरे नहीं थे, कोई रॉबर नहीं थे, बल्कि सुपारी किलर्स थे या हेंचमैन थे जिनको हरेंद्र चौधरी ने ही भेजा था। ये बात जब पुलिस को पता चली तो पुलिस ने खुशवीर, जो अब तक कंप्लेनेंट था, उसे एक्यूज्ड बना दिया, उसे तो गिरफ्तार किया ही, हरेंद्र चौधरी को गिरफ्तार किया और फिर उनके बताने पर जीतू शर्मा नाम के एक और आदमी को पकड़ा जिसने इस हत्याकांड को अंजाम दिया। और जीतू शर्मा के साथ एक चौथे आदमी को भी पुलिस ने इस मामले में गिरफ्तार किया जो इस मामले में इन्वॉल्व था, जिसने जीतू के साथ मिलकर चरणजीत की उस रात को हत्या की थी। ये तो पूरी कहानी हुई, लेकिन ये कहानी इतनी भर नहीं है। कहानी ये है कि इससे पहले भी हरेंद्र चौधरी ने और खुशवीर ने मिलकर चरणजीत की हत्या करने की साजिश रची थी। तब हरें-, हरेंद्र के कहने पर इन्होंने ये प्लान किया था कि वो चंडीगढ़ पीजीआई इलाज के बहाने जाएंगे और ट्रेन से जाएंगे, और ट्रेन से जाते वक्त या लौटते वक्त वो चलती ट्रेन से चरणजीत को धक्का दे देंगे और उससे उसका मोबाइल फ़ोन और बिलोंगिंग्स लेकर दिल्ली वापस चले आएंगे। ये प्लानिंग थी और इस प्लानिंग के तहत हरेंद्र चौधरी ने जो है खुशवीर का ट्रेन का टिकट भी कटवा कर दिया था और चरणजीत का भी ट्रेन का टिकट कटवा कर दिया था। और खुशवीर ये बताता रहा कि उसको दिल की तकलीफ़ है, इलाज के लिए जाना है। चरणजीत खुशवीर को सा-, साथ देने के लिए उसके साथ ट्रेन में चंडीगढ़ गया भी। और जीतू शर्मा नाम के एक और आदमी जिसका मैंने नाम लिया, जिसने इस कत्ल में अपनी भूमिका निभाई थी, उसको अलग से टिकट देकर हरेंद्र चौधरी पहले ही चंडीगढ़ भेज चुका था। और चंडीगढ़ से प्लानिंग के तहत चरणजीत सिंह को लेकर खुशवीर और जीतू शर्मा जो है लौट रहे थे दिल्ली। लेकिन इत्तेफाक से उस समय ट्रेन में ट्रैवल करते वक्त इस तरह का मौका खुशवीर को और जीतू शर्मा नाम के उस कातिल को नहीं मिल पाया कि वो चरणजीत सिंह को चलती ट्रेन से धक्का देकर नीचे गिरा देते और उससे पहले उसका मोबाइल फ़ोन और दूसरी चीज़ें उससे छीन लेते। तो चूंकि ये प्लान एग्जीक्यूट नहीं हो पाया, वो चंडीगढ़ गए, पीजीआई में दिखा भी दिया, वापस भी आ गए, और चूंकि मर्डर करना संभव नहीं हो पाया खुशवीर सिंह के लिए पहली बार में, तो खुशवीर ने अपने मालिक, अपने ओनर हरेंद्र चौधरी से मिलकर दोबारा प्लानिंग की और इस बार प्लानिंग थी कि वो कार से जाएंगे और रास्ते में हत्या करेंगे। उसी के मुताबिक जैसा कि मैंने आपको बताया, इन लोगों ने पूरी प्लानिंग रची और प्लानिंग रच के नरेला में, दिल्ली में एक सीएनजी पंप के बाहर इन्होंने चरणजीत की गाड़ी में ही हत्या कर दी और तब हत्या कर दी जब चरणजीत चंडीगढ़ जाने के लिए खुशवीर के साथ निकला था और वो ड्राइविंग सीट पर था। गाड़ी को साजिश के तहत खुशवीर ने रुकवाया और दो कातिल और आए, जीतू और एक दूसरा आदमी, और उन लोगों ने आकर सीधे चरणजीत की पहले हत्या की और फिर जो भी उसके पास ज़रूरी चीज़ें थी वो सारी चीज़ें खुशवीर ने इन कातिलों के हवाले कर दी, including mobile phone and all. वो कातिल वहाँ से फरार हो गए और खुशवीर जो है खुद पर चोट लगने का नाटक करते हुए नीचे ज़मीन पर गिर गया। इसके बाद की पूरी कहानी मैं आपको बता चुका हूँ। तो ये थी साजिश जो अपने आप में बहुत कॉम्प्लिकेटेड थी, बहुत अजीब थी। इसमें बहुत ही, जिसे कहते हैं ना कि गद्दारी है, धोखा है, एक इंसान कितना लालची हो सकता है जो किसी ऐसे इंसान की जान ले ले जिसने उसकी ज़िंदगी एक तरह से बदल दी हो, करोड़ों रुपए कमाने में जिसने मदद की हो, उसी की हत्या कर दे। तो ये जो है उसका प्रमाण है। और दूसरा, खुशवीर नाम का वो एम्प्लॉई, उसके, उसको तो जितनी लानत दी जाए वो कम है, क्योंकि वो चरणजीत का बहुत पुराना जानकार था, साथ में काम करता था। चरणजीत के बारे में सोचिए बेचारा, उस 28 साल के नौजवान के बारे में जो खुशवीर की बीमारी को सच मानकर वाकई बीमार था, उसकी मदद करने के लिए बार-बार उसके साथ चंडीगढ़ जाता था और वो जिसकी मदद कर रहा था वो उसके कत्ल की साजिश में शामिल था। तो ये दुनिया वाकई कितनी अजीब है और कितने बदमाश, कितने दुष्ट किस्म के लोग हमारे इर्द गिर्द रहते हैं, ये भी एक सोचने वाली बात है। इस कहानी पर आपकी सोच, आपकी राय क्या है, प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और ये भी बताइएगा कि क्या इस कहानी के साथ इंसाफ करने में मैं कामयाब हो पाया या नहीं, क्योंकि ये कहानी थोड़ी कॉम्प्लिकेटेड थी, तो मेरे लिए भी अपने आप में एक चैलेंज था कि आप लोगों को बातें इस तरह से बताऊँ जिससे पूरी बात शीशे की तरह साफ हो और कोई कंफ्यूजन ना रहे। तो उस पर आप अपनी राय ज़रूर दीजिएगा। जो प्रीवियस स्टोरी मैंने आप लोगों को सुनाई थी, मैंने आपको बताया था कि किस तरह से दिल्ली पुलिस ने तकरीबन 20 साल पहले मर चुके एक आदमी को चोरी के एक मामले में फिर से गिरफ्तार किया। 20 साल पहले मर चुके आदमी की गिरफ्तारी कैसे हो सकती है? अगर आप ये सब जानना चाहते हैं तो crime tak के प्लेलिस्ट में जाकर आप सुप्रतिम से सुनिए कि जो कैटेगरी है या जो सेगमेंट है उसमें आप उस कहानी को सुन सकते हैं। नीरू पालिया का कमेंट है, उन्होंने बहुत तारीफ़ की है वॉइस की, नरेशन की, थैंक यू वेरी मच. और उन्होंने इस बात पर थोड़ा सा दुख जाहिर किया है कि वो यूरोप में होती हैं, वहाँ रहती हैं और वहाँ वो मुझे लाइव नहीं सुन पाती। तो नीरू जी, मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि ये जो शो है या प्रोग्राम है, यूजुअली मैं पहले ही रिकॉर्ड कर लेता हूँ, मैं लाइव आता नहीं हूँ। तो इसीलिए आप क्या, जो लोग हिंदुस्तान में भी हैं और मुझे देखते हैं या कहीं भी, वो जो है मुझे लाइव आमतौर पर नहीं सुन पाते हैं, ये रिकॉर्डेड आप सुन रहे हैं। बट अगेन, जिस तरह से आप लोग रिस्पॉन्ड करते हैं और जिस तरह से आप लोग मुझे अपना प्यार देते हैं, मैं अपने आप को लकी मानता हूँ। शोभा सिंह ने भी कमेंट किया है, उन्होंने कहा है कि आपकी कहानी सुनाने का बहुत बहुत धन्यवाद। मेहताब अली इदरीशी साहब का कमेंट है, बहुत धन्यवाद आपका। अमृत रजक का कमेंट है, स्वागत है आपका। इकराम आलम व्लॉग्स, इन्होंने भी बात रखी है। प्रदीप भाम्बू जी, परूप श्रेष्ठा जी, मगन झा जी हैं, शिखर रयात, इन्होंने आफ्ताब मर्डर केस के बारे में जानकारी चाहिए है। अगर कोई उससे रिलेटेड इन्फॉर्मेशन होगी जो शेयर करने वाली होगी। देखिए अभी तो मुकदमा चल रहा है, मामला कोर्ट में है, दोनों तरफ से गवाहियाँ हो रही हैं, तो डे टू डे उसके बारे में अपडेट कर पाना संभव नहीं होता है, लेकिन अगर कोई ऐसी क्रूशियल इन्फॉर्मेशन हुई तो मैं ज़रूर साझा करूँगा। आफ्ताब मर्डर केस नहीं, श्रद्धा मर्डर केस जिसमें आफ्ताब एक्यूज्ड है। मरियम मोहम्मद जी का कमेंट है, बहुत बहुत स्वागत आपका। गुरप्रीत सिंह जी, शिवा शायर ने भी कमेंट किया है, और मौलाना निसार अहमद नागपुरी साहब, अफरोज़ अहमद साहब, मुकेश वर्मा, हरजीत बाला, राजेंद्र पवार, एल के फैशन, अरक्या नहीं नहीं A R K A R K Yadav official के नाम से एक कम आईडी है, उन्होंने लिखा है कि सर आपकी वॉइस मस्त है, thank you very much. Pawan Singh ji भी ने भी कमेंट किया है, विजेंद्र सिंह हैं, ईश्वर पाटिल और भी बहुत सारे लोगों ने कमेंट किया है। एक हमारे दर्शक हैं जिन्होंने ये कहा है कि मैं उनका नाम तो लेता हूँ लेकिन वो कमेंट में क्या बोलते हैं या क्या लिखते हैं वो मैं नहीं पढ़ता। तो चलिए मैं जो जिक्र कर रहा था उन, उनका कमेंट अब डिस्प्ले होने लगा है। भाविक मुरादिया, इन्होंने कमेंट किया है, नाम और सरनेम से तो मुझे लग रहा है कि शायद इनका ताल्लुक गुजरात से है, और इन्होंने लिखा है कि हमारा नाम तो लेते हो पर कमेंट नहीं पढ़ते। तो लीजिए, आज आपने जो वन लाइनर कमेंट किया था वो मैंने पढ़ डाली है। टेक सिस्नो के नाम से एक आईडी है, थैंक यू वेरी मच. ये बता रहे हैं कि वो हांगकांग से हमें देख रहे हैं, थैंक यू वेरी मच. इतना कमेंट, इतने सारे सजेशंस, इतने सारे राय देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद आप सबका। मैं फिर हाजिर हूँगा किसी और कहानी, किसी और वाक़े के साथ। तब तक अपना बहुत ख्याल रखिए, सुरक्षित रहिए। जय हिंद, जय भारत।